Rages, rages, R A G E S, rages यानी प्लूरल ऑफ रेज। तो इसका अर्थ होता है क्रोध, प्रकोप, गुस्सा, उत्पात, प्रचंडता, प्रकृति का उग्र रूप, यानी third person present of rage. तो इसका अर्थ होता है आग बबूला होना, रोष व्यक्त करना यानी किसी को गुस्सा दिखाना, झुंझलाना, क्रोध करना, रोष करना, का प्रकोप होना या तेज़ी से फैलना। इसको इन सेंटेंसेस में थोड़ा और अच्छे से क्लियर कर लेते हैं। जैसे he raged against me, he raged against me यानी कि वह मेरे खिलाफ भड़क उठा। I raged at my own inability, I raged at my own inability यानी कि मैं अपनी अक्षमता पर भड़क उठा। The infection raged through the city, the infection raged through the city यानी कि संक्रमण पूरे शहर में फैल गया। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अपनी इंग्लिश को और ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए चैनल के होम पेज पर हज़ारों वीडियो है जिन्हें जाकर आप देख सकते हैं।